प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आद और नेवर मिस अनाधर लब जा रहे हैं इनके कई shapes होते हैं और ये हर जगा पाए जाते हैं वास्तव में viruses अर्थ की most fundamental biological unit हैं viruses humans, animals, plants और यहां तक की bacteria को infect कर सकते हैं viruses का construction बहुत ही आसान है ये protein coat से बने होते हैं जिसके चारों तरफ genetic material का cover होता है genetic material DNA या RNA हो सकता है कई बार envelope नाम की membrane virus particle को cover करती है ये envelope viruses से नहीं बनता बलकि ये host cell का हिस्सा होता है ये virus की strategy होती है जिससे host cell के लिए virus को external agent के रूप में पहचानने में कठनाई होती है जैसा कि हमने अभी देखा viruses cells से नहीं बने होते हैं वास्तव में वो living यानि सजीव भी नहीं होते viruses living organism और chemical की hybrid होते हैं viruses livings नहीं होते इसलिए हम कह सकते हैं कि कुछ खास species के अलावा भी दूसरे कई तरह की वाइरस होते हैं influenza और HIV का AIDS कुछ common virus हैं तो अगर viruses living नहीं होते तो हमें infect कैसे करते हैं viruses parasites यानि परजीवी होते हैं जो दूसरी living cells में खुद को reproduce करते हैं viruses host genetic machinery को hijack करके viral genetic material को reproduce करते हैं virus particles की मात्रा ज्यादा होने से host cell की death हो जाती है जिससे viral particles release होते हैं जो दूसरी cells को infect करते हैं released viral particles दूसरे लोगों को भी infect कर सकते हैं वास्तव में virus host cell को दो अलग अलग तरह से attack कर सकता है इसे हम इस वीडियो में detail में देखेंगे viruses से humans में कई तरह की बिमारिया होती है cold, influenza, rabies, yellow fever, HIV, AIDS, pneumonia, bird flu, zika, ebola, cancer जैसी बिमारियां virus के कारण होती है हमारे immune system यानि प्रतरक्षा तंत्र के मजबूत होने के कारण viruses हम पे attack नहीं कर पाते immune system virus को trace करके उसे cell में घुसने से पहले ही destroy कर देता है infection शुरू होने के बाद भी हमारा immune system viruses को destroy कर देता है जिससे infected object recover करना शुरू कर देता है कई बार immune system virus को destroy नहीं कर पाता जिससे objects को permanent damage या object की death तक हो जाती है ऐसा माना जाता है कि 1918 में Spanish flu virus के कारण दुनिया भर में 50 million मौत होई थी scientists ने बहुत से viruses के against vaccinations develop किये है vaccination के कारण ही smallpox यानी चेचक जैसे virus पूरी तरह से खत्म हो चुके है हलांकि HIV जैसे viruses का vaccine अभी भी हमारे लिए एक बड़ा challenge है क्या आपको पता है कि हम viruses के treatment के लिए antibiotics का इस्तिमाल नहीं कर सकते antibiotics से सिफ bacterial infection या treatment किया जाता है तो अगर आपको cold या flu है तो आपको antibiotics नहीं लेनी चाहिए क्योंकि इससे आपको कोई फाइदा नहीं होने वाला है viruses के against कुछ antiviral drugs develop की गई है HIV जैसे viruses के against develop किये गए antiviral drug का इस्तिमाल HIV से infected object को हमेशा के लिए करना पड़ता है तो इस विडियो में हमने viruses के बारे में जाना ये simple organism होते हैं जो हमारी body को बुरी तरह infect कर सकते हैं